अब आपको राजस्थान के सिरोही से आई एक तस्वीर दिखाते हैं जहां पर सवारी सभरा हुआ एक आटो रिक्षान नदी में घुज गया और उसके बाद क्या हुआ देखे इस रपोर्ट सिरोही में अच्पुरा नदी में एक आटो तेज बाहों में फस गया नदी के भाव में फसे आटो को निकालने की कोशिश हो रही है एक घटना बुदवार के नदी के किनारे कुछ लोग खड़े हुए है उनी में से एक शक्स तेरता हुआ आटो रिक्षा के पास पहुँचा वो आटो रिक्षा को हिलाने की कोशिश करता है लेकिन आटो रिक्षा अपनी जगा से तस से मस नहीं हुआ अब सवान उठता है कि आटो रिक्षा नदी में कैसे पहुँचा है पताया जा रहा है कि सवारियों से भरे आटो रिक्षा को ड्राइवर ने नदी में खुद उतारा था जिस वक्त नदी में आटो रिक्षा उतारा उस वक्त नदी के पानी का बहाओ ज्यादा तेज नहीं था लेकिन अचानक नदी के पानी में तेजी आ गए इसकी वज़े से ड्राइवर आटो को समान नहीं पाया और नदी के तेज बहों में आटो बहने लगा आटो बहता देख उसने बैठी सवारियों ने आटो से खूद कर किसी तरह अपनी जान बचाए ड्राइवर भी सुरक्षिल भार निकल गया लेकिन आटो बिक्षा पानी के तेज बहों में फसा रह गया नदी में पानी बढ़ने से आटो बिक्षा के साथ साथ एक मोटरिसाइकल भी बहने लगी इकिन मोटिसाइकल नदी में बह गई और रिक्षा को नदी से नहीं निकाला जा सका दरसल मंगलवार रात को तेज बारिश हुई थी बारिश की वज़े से अच्चपरा नदी में पानी बढ़ गया पिरशासे ने अपील की है कि कोई भी नदी में नहीं उतरे नहीं बहते पानी में सड़क पार करने की कोशिश करे विरुर्पूल जी मीडिया